सत श्री अकाल, नमस्कार हमारे सभी किसान भाइयों को। किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है आपके और हमारे YouTube channel FARMING GYAN में। धान की नर्सरी सेहतमंद हरी भरी कैसे तैयार करनी होगी, सबसे महत्वपूर्ण बात आती है किसान भाइयों, धान रोपाई से पहले सेहतमंद नर्सरी हमारे किसान भाई कैसे तैयार करें, वो भी मात्र 25 दिनों के अंदर। तो आज आप लोग यह वीडियो ज़रूर देखें, धान की खेती हमारे अगर किसान भाई करते हैं। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी को प्रेस कर दें, जिससे आने वाले अगले हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय से आप लोगों के पास पहुंचे। धान की नर्सरी क्या अच्छे से ग्रोथ नहीं कर रही है जो आपने बुआई की है? क्या पौधे कमज़ोर हैं, पौधे पीले हो गए हैं? अगर धान की नर्सरी सेहतमंद नहीं होगी तो हरी भरी नहीं होगी, आगे चलकर धान की फसल भी काफ़ी कमज़ोर होगी, उपज भी कम मिलेगी। किसान भाइयों, इन दिनों में जो नर्सरी में इन पोषक तत्वों की कमी ज़्यादा आती है, जैसे कि जिंक, आयरन, लोहा तत्व। अब बात करें कि जिंक आपने नर्सरी में कैसे प्रयोग करते हैं। नर्सरी बुआई में कुछ किसान भाई हमारे डीएपी खाद का प्रयोग करते हैं, उसके बाद अगर जिंक की कमी नर्सरी में होती है तो जिंक का प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार आपको जिंक का रिजल्ट किसान भाइयों जीरो मिलेगा, बेहतर रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि नर्सरी में गोबर की सड़ी खाद कैसे प्रयोग करनी होगी बेहतर रिजल्ट के लिए, तो आप लोग वह वीडियो भी जरूर देखें। अगर आपने गोबर की सड़ी खाद नर्सरी में डाल रखी है तब भी आपकी नर्सरी जो है बहुत अच्छी ग्रोथ करेगी, अच्छी सेहतमंद होगी। और बात आती है अगर आपने बुआई कर दी है तो अब क्या प्रयोग करना होगा। पहले मैं आप लोगों को कुछ सावधानियां बता दूं। किसान भाइयों, आप लोग किसी भी दुकानदार के कहने से ज़्यादा कुछ महंगे प्रोडक्ट खरीद के अपनी धान की नर्सरी में ना डालें, इससे आपका बजट भी ज़्यादा लगेगा और रिजल्ट भी अच्छा नहीं मिलेगा। कुछ किसान भाई काटप डालते हैं, काटप हाइड्रोक्लोराइड जो आता है, जिसको पादान भी बोला जाता है, काफ़ी कुछ डाल देते हैं जहर। तो इन चीज़ों से आप परहेज करें, कुछ भी ज़्यादा आपको डालना नहीं होगा नर्सरी में, सिर्फ जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इसी का प्रयोग करना होगा। और इसलिए फसलों में कुछ भी प्रयोग करने जा रहे हैं तो इसके लिए जानकारी सही व सावधानी बहुत ज़रूरी होती है बेहतर रिजल्ट के लिए। जिंक की डोज नर्सरी में डालनी है तो आप स्प्रे में प्रयोग करें। जैसे कि अगर आपने धान की नर्सरी की बुआई कर दी है, अब उसमें जिंक जो है सल्फेट की कमी है, ग्रोथ नहीं कर रही है, पीलापन आ गया है, उसमें पहले लक्षण देख लें। सबसे बेस्ट जो है मैंने आप लोगों को बताया है फायरस सल्फेट। फायरस सल्फेट जो पोषक तत्व है बहुत ही ज़रूरी है सभी फसलों के लिए, खासकर धान में भी और गन्ने की फसल में।
तो जैसे जिंक का प्रयोग करने जा रहे हैं आप धान की नर्सरी में, तो सबसे बेहतरीन रिजल्ट लेने के लिए जो आपको डोज लेना होगा वह एक से डेढ़ ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल बनाएं। जैसे कि मैं आप लोगों को सिंपल बताता हूँ, 16 लीटर की जो स्प्रे टंकी आती है, 16 लीटर स्प्रे टंकी में आप लोगों को 16 से 20 ग्राम जिंक लें और घोल बनाएं और स्प्रे करें। दूसरी जो स्प्रे है फेरस सल्फेट, जो मार्केट में 19% का मिल जाएगा आप लोगों को, बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका भी। इसकी जो डोज है आप लोगों को लेनी है वही एक से डेढ़ ग्राम प्रति लीटर, यानी कि 16 लीटर की जो स्प्रे टंकी आती है उसमें आप लोगों को लगभग 20 ग्राम डोज पर्याप्त होती है। और नर्सरी में आप स्प्रे कर दें। स्प्रे किसान भाइयों आपको करना है सुबह के टाइम, यानी जब धूप हो उसी समय आपको स्प्रे करना होगा। और नर्सरी में किसान भाइयों पानी को बना के रखें, नमी बना के रखें नर्सरी में, जिससे कि किसान भाइयों जो नर्सरी है आपकी मैच्योर होगी, पौधे हरे भरे होंगे। जिंक जो है आपको प्रयोग करनी है इस प्रकार से। हाँ किसान भाइयों, जो नर्सरी है धान, वो यूरिया कैसे प्रयोग करते हैं हमारे किसान भाइयों। यूरिया है जब पंद्रह दिन की आपकी नर्सरी हो जाती है उस समय आप लोगों को प्रयोग करना होगा। लगभग तीन किलोग्राम यूरिया आप प्रति कनाल के हिसाब से इसको ट्रैप ड्रेसिंग के रूप में दे सकते हैं। यूरिया जो है किसान भाइयों शाम के समय नर्सरी में डालना चाहिए, इस पर आप लोग विशेष ध्यान हमारे किसान भाई रखें। और बुआई के समय जो खाद हमारे किसान भाई डालते हैं नर्सरी में, अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो सिंगल सुपर फास्फेट जो खाद आता है मैं उसी को रिकमेंड करता हूँ। सिंगल सुपर फास्फेट का ही प्रयोग करना चाहिए। उसके अंदर आप लोगों को कैल्शियम सल्फर अच्छी मात्रा में मिलता है, जो बहुत ही बेहतर रिजल्ट भी मिलता है। तो किसान भाइयों जो इन पोषक तत्वों की कमी आती है, इस प्रकार से अगर आप लोग ध्यान रखते हैं तो नर्सरी हरी भरी रहेगी, सेहतमंद रहेगी। कुछ किसान भाई पूछते हैं यूरिया का स्प्रे, तो किसान भाई यूरिया का भी स्प्रे आप कर सकते हैं बेहतर रिजल्ट के लिए। जानकारी अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर किसान हित में जरूर करें। अगला वीडियो भी हमारा किसान भाई जरूर देखें। धन्यवाद।